नमस्कार दूस्तो अभी अभी दू मिनट पहले कि सबसे बड़ी हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है पतनी का आरोप साधी के दो साल बाद भी पती ने अब तक नहीं बनाया संबंद बदले में पती ने दिया हैरान करने वाला जवाब रह तक से अजीबो गरीब घटना सामने आई है यहाँ एक महिला अपने पती की स्थिकार लेकर ठाने पहुंची है महिला का कहना है कि साधी के दो साल होगे मगर पती ने अभी तक उसके साथ फिजीकर रिलेसन नहीं बनाया है उसने पती पर आरोप रहा है कि वे मुझे में दिल्चस्पी नहीं दिखाते ही वे मुझे से दूर रहते ही और मुझे अभी तक पत्नी का अरिकर नहीं दिया है महिला का कहना है कि उसकी साधी धूमधाम से हुई थी साधी की सारी रस में निभाई गई थी सब कुछ सही चला था मगर जब हो है साधी के बाद सस्राल आई तो हकीकत कुछ और ही निगली वहतो सपने सजोई हुए अपने सस्राल घराई थी मगर उसके सारे अरमान अब अधूरी रह गई हैं जब पती की हरकत सामने आई है साधी के बाद उसके पती ने उससे दो लाक रुपे की मांग की उसने कहा कि मुझे अपने कारोबार को बढ़ाना है पती ने कहा कि अपने माई के से दो लाक रुपे लेकर ही घराना प्रीडीदा को कुछ समझनी आया क्योंकि उसकी माने पांच लाक का लोन लेकर उसकी साधी कर वई थी वै किसी तरह से उसकी किस्ट चुका रही थी आखिर वे दो लाक रुपे कहां से लाईगी इसके बाद इस मसले को लेकर दो तीन बार पंचाते हुई पंचात के कहने पर वे पती के घर चली गई मगर पती अभी भी उस पर ध्यान नहीं देता था उसे कोई मतलब न नहीं लेकर आई इसलिए पती ने उसके साथ संब्बंद नहीं बनाएए वही इस मामले में पती का कहना है कि मैं इस साधी के लिए तयार नहीं था मैंने ये साधी सिर्फ मा के कहने पर कि थी पिड़िता ने दो सालों तक सब कुछ ठीक होने का इंतिजार किया मगर मामला द उसे फौन नहीं करने दिए इसके बाद उसे गालियां दे कर मारा पीटा गया फिलाल पुलिस ने महिला के पती और सास के खिलाप मामला दर्ज कर लिया है पुलिस दोस्तों चानविन कर रही है तो बहुती बड़ी बिग ब्रेक उनी जिस वक्ता रही है महिला ने अपने पती और सास के खिलाप मामला तर्ज करा दिया है अलट रहें स्रक्षित रहें अपनी राइकोमेंट बढ़ेंगे